असलाम लेकुम फोल क्लास, how are you? I hope you all are fine and keeping well. Let's start today's lesson on pain no. 84. तो तो हमने सबसे पहले पढ़ना है, we can do it. Fractions, unit no. 5, fractions हम पढ़ रहे हैं, उसमें है, we can do it. सबसे पहले तो आपने इसके ओपर date mention कर लेनी है, आज है date 10, May 2021. 21, question no. 1 देखे, write the mixed numbers for these. Question no. 1 है, write the mixed numbers for these. ये जो pattern दिये होए हैं, disc दिये होई हैं, इनको देखते होए हमने क्या करना है, mixed number लिखना है, देखे, 1, 2, 3, total 3 हैं, लेकिन इन में से fill कितने हैं, 1, 2, 2 whole हैं, ठीक हैं, और ये 1 जह हैं, इसमें 3 fill किये होए हैं, colored हैं, हम इसको कैसे लिखेंगे, बच्छे, ये whole हैं, दो whole हैं, ठीक है, इनको हम कैसे लिखेंगे, 2 whole, और 1 का, 1, 2, 3, 4, 4 parts हैं, 4, total लिखेंगे, color कितने हैं, 3, तो इसको लिखेंगे, 2 whole, 3 by 4, बच्छे, इसी तरह से आपने question no. B, जो आपने fill कर लेना है, जैसे यहां पर लिखा हुआ है, 1, 2, 3, 3 whole है, और 4 का, जो last वाला है, इसको total कितने हैं, 6, 3 whole, 6, और 1 color, 1 by 6, 3 whole, 1 by 6, ठीक है, question no. 2 देखें, अच्छे, आप देखें, question no. 2 का first देखें, इसमें लिखा हुआ है, ये number दिया हुआ है, fraction दिए mix fraction, इसको उसमें कहा है, किसको क्या करें, simplest form में लिखें, simplest form में हमने करने के लिए क्या किया था, 2 के factors निकालते हैं, और 8 के factors निकालते हैं, यानि ये किस-किस table में आता है, ठीक है, फिर जो highest common factor होता है, greatest common factor होता है, उस पे दोनों को divide कर देखें, जैसे देखें, यहाँ पे factors of 2, factors of 2 कौन से हैं, 1, 2, यानि ये 1 के table में भी आता है, 2 और 2 के table में भी आता है, factors of 8, 8 के factor कौन से हैं, 1, 2, 4, 8, 8 जो है वो इन सब tables में आता है, इन में से common factor, common ये है, ठीक है, 2 है, 1 भी है दोनों में, 2 भी है, लेकिन हमने greatest common factor निकालना है, 2 निकलाया हमारे पास, greatest common factor is equal to 2, तो greatest common factor जाए वो 2 है, हमने क्या करना है, ये वाली जो fraction है, इसको हमने दोनों उपर और नीचे दोनों को क्या करना है, 2 पे divide कर देना है, तो देखें, पहले 2 वाला जो है, उपर वाला उसको divide करते हैं, 2, 1s are 2, ये आ गया हमारे पास, 1, अब 8 को करते हैं, 2 पे, 2, 4s are 8, 4 आ गया, तो 1 by 4, 5 ऐसे ही, ठीक है, इसका मतलब जो है, इसकी simplest form जो है, वो है, 5 whole, 1 by 4, इस से मजीद ये simple नहीं हो सकता, ये इसकी simplest form है, अब देखें, बच्चों करते हैं, 2 ही का second part जो है, वो है, 1 whole, 4 by 8, इसको हमने क्या करना है, simplest form में लिखना है, तो क्या करेंगे हम सब से पहले, 4 के factors निकालेंगे, factors of 4, 1, 2, 4, या ये इन टेबल में आता है, फिर क्या है, नीचे वाले denominator के factor निकालेंगे, factors of 10, 1, 2, 5, 10, या इन टेबल में आता है, तो उसके बाहल क्या करेंगे, इसके common factor देखते है, 1, 2, ठीक है, 1 ओर 2, दोनों में common है, अब इं में से, इन दोनों ये जो common factor, इं टेफ्टकर, क्या है, 2, सबसे बड़ा यह है, 1 नहीं है, 2 बड़ा है, अब ग्रेटकर को हम क्या करेंगे, इसके divide करन तो इसका मतलब यहां पे आ गया टू वन होल टू टैन को करकर देखते हैं टू पे डिवाइड टू फाइव जा टैन फाइव आ गया फाइव तो इसकी सिंप्लेस्ट फाइव क्या है वान होल टू बाई फाइव हम इसको मजीज नहीं कर सकते हो फचो को समयर तू की का सी पार्ट देखें six hole three by 6 इसको हमने सिंप्लेस्ट फार्म में कैसे लिख रहा है अब इसका सी पार देखें six hole three by six इसको हम क्या करेंगे simplest formula लिखेंगे six hole को तो वैसी रहने देंगे ठीक है six hole को हम वैसी रहने देंगे इसको हम simplify करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे factors of 3 3 के factors निकाले 1 और 3 आगे factors of 6 6 के 1 2 3 6 यानि ये इन टेवल में आता है six अब क्या करेंगे इसके common factor देखेंगे ये भी common है ये दोनों में है 3 common है दोनों में है अब इनमें से greatest कौन सा है 3 तो greatest common factor is equal to 3 है तो हम क्या करेंगे इस पूरी fraction को 3 पे divide कर देंगे 3 1 इस उपर को अंदर रखा 3 1 जा 3 1 आ गया six whole one अब नीचे बादे के six है इसको हम three पे करेंगे three two six two आ गया two तो ये हमारी क्या है simplest form है six whole three by six six whole one by two इसके simplest form है